Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी private medical college के बारे में बताऊंगा जिसकी फीस मात्र एक लाख उनचास हजार नौ सौ रुपये है। इसमें ऑल इंडिया कोटा की भी सीट रिजर्व है। हाँ, आपने सही सुना है, MGIMS Wardha यानी Mahatma Gandhi institute of medical sciences Wardha Maharashtra की टॉप private medical college में है। यह इंडिया की एकमात्र ऐसी प्राइवेट कॉलेज है जिसकी ऑल इंडिया कोटा में भी 46 सीट रिजर्व हैं, यानी इसमें 46 सीट पर ऑल इंडिया कैंडिडेट भी एडमिशन ले सकते हैं। ये 1969 का पुराना मेडिकल कॉलेज है और Maharashtra university of health sciences Nashik द्वारा एफिलिएटेड है, एमसीआई से अप्रूव्ड है। कस्तूरबा हेल्थ साइंसेज द्वारा संचालित होने के कारण इस मेडिकल कॉलेज का एजुकेशन नंबर वन है। तो आइए मैं आपको इसकी seat, admission process, previous year की कट ऑफ और Neet 2020 की संभावित कट ऑफ बता देता हूं। इसके बारे में बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो सबसे पहले हम इसकी सीट मैट्रिक्स देखते हैं। तो इसमें टोटल एमबीबीएस की 100 सीट्स हैं, ऑल इंडिया कोटा की 46 सीट्स हैं, जो जनरल की 34, जनरल पीएच की 2, एससी की 7 और एसटी की 3 सीट हैं। स्टेट कोटा यानी महाराष्ट्र कोटा के लिए 54 सीट रिजर्व हैं। अब इसमें एडमिशन कैसे लें? तो दोस्तों, इसमें एडमिशन नीट स्कोर पर होता है। नीट के रिजल्ट से पहले आपको इसमें अलग से किसी प्रकार का कोई फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। इस मेडिकल कॉलेज में ऑल इंडिया व स्टेट दोनों प्रकार का कोटा अवेलेबल है। ऑल इंडिया कोटा में एडमिशन के लिए नीट रिजल्ट के अप्रोक्स 10 दिन के बाद एमसीसी की वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है और काउंसलिंग करवाकर एडमिशन लेना है। स्टेट कोटा के लिए महाराष्ट्र डीएमई द्वारा गठित काउंसलिंग अथॉरिटी द्वारा नीट रिजल्ट के 15 या 20 दिन बाद रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे। वहां आपने रजिस्ट्रेशन करने के बाद काउंसलिंग करवाकर एडमिशन लेना है। स्टेट कोटा में महाराष्ट्र के रहने वाले स्टूडेंट ही एडमिशन लेते हैं, ले सकते हैं इसमें। अब आइए देखते हैं 2019 में इसकी क्या कट ऑफ रही थी। तो 2019 में जनरल ओबीसी की ऑल इंडिया कोटा की 597 मार्क्स कट ऑफ रही थी और स्टेट कोटा की 552 मार्क्स कट ऑफ रही थी। एससी कैटेगरी की 488 मार्क्स ऑल इंडिया कोटा की रही थी, स्टेट कोटा की 432 मार्क्स रही थी। एसटी कैटेगरी की 451 ऑल इंडिया कोटा की रही थी और 407 मार्क्स इसमें स्टेट कोटा की रही थी। अब हम इसमें ये पता करते हैं 2020 में इसकी क्या कट ऑफ रह सकती है। तो जनरल की 555, एससी की 440 और एसटी की 405 मार्क्स कट ऑफ रह सकती है।
Neet 2020 के लिए। दोस्तों, जो हम ये संभावित कट ऑफ बताते हैं आपको Neet 2020 के लिए, ये आप ये मत मान के चलो कि यही कट ऑफ रह सकती है, क्योंकि अभी एग्ज़ाम हुआ नहीं है। कट ऑफ डिपेंड करती है पूरे क्वेश्चन पेपर के लेवल पर, तो कैसा क्वेश्चन पेपर आएगा उसके बाद हम ये मान सकते हैं कि इतनी कट ऑफ रह सकती है। अभी हम क्वेश्चन पेपर के लेवल को मीडियम मानते हुए ये कट ऑफ निर्धारित की है, तो आप इसको पक्का ये ही मत मान के चलो कि यही कट ऑफ रह सकती है। ये हमारे इस आइडिया से है कि ऐसा पेपर आ सकता है और ये इतनी कट ऑफ जा सकती है, इसके हिसाब से मैंने ये कट ऑफ प्रेडिक्ट की है। इसके बाद इसकी ट्यूशन फीस के बारे में बात करें तो इसकी सालाना फीस एक लाख उनचास हज़ार नौ सौ रुपये है, Per year की फीस है। इसमें हॉस्टल फीस दो हज़ार रुपये Per year है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी महाराष्ट्र की एक ऐसी प्राइवेट कॉलेज के बारे में जिसकी कम फीस है और इसमें ऑल इंडिया कोटा की सीट भी रिजर्व है। एकमात्र ऐसी महाराष्ट्र की कॉलेज है प्राइवेट जिसमें ऑल इंडिया कोटा के लिए सीट रिजर्व है। पहले एक और कॉलेज हुआ करती थी आईआरटी प्राइवेट कॉलेज, लेकिन वो अभी गवर्नमेंट में कन्वर्ट कर दी गई है। उसमें भी पहले प्राइवेट होते हुए ऑल इंडिया कोटा की सीट रिजर्व रहती थी। तो दोस्तों, इस प्रकार की जानकारी हम काउंसलिंग में आपको और अच्छी तरह से दे देंगे। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।